नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से नई वीडियो में maitri boutique में, जहां पर हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और बेहतरीन डिज़ाइन जिसको आप अपने ट्राउज़र में, स्लीव्स में, प्लाजो में या फिर सलवार में किसी में भी आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए हमने डबल फोल्ड करके फैब्रिक लिया है। फैब्रिक की मेजरमेंट्स आप देख सकते हैं। टोटली डबल फोल्ड करने के बाद हमारा 16 इंच है और हमने 6 इंच तक इसकी मोहरी रेडी करनी है, तो 8 से 10 इंच आपको इसको एक्स्ट्रा रखना है क्योंकि हमें इसमें छोटे छोटे प्लेट्स बनाने हैं, तो इसलिए हमने इसको एक्स्ट्रा लिया है। अगर आप कम मात्रा में एक्स्ट्रा लेना चाहते हैं, थोड़ा प्लेट चाहते हैं तो कम मात्रा में प्लेट भी डाल सकते हैं। इस तरह से यहाँ पर हमें हल्की हल्की प्लेट्स बना लेनी है और देखिए बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनकर के तैयार होगा। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखिए, बहुत ही छोटा सा वीडियो है। इस तरह से इस पूरे पोर्शन में हमें छोटी छोटी प्लेट्स बना लेनी है। अगर आप पहले मार्किंग करना चाहते हैं तो मार्किंग भी कर सकते हैं, वैसे अंदाजे से भी इस तरह से आप बना सकते हैं। अब आपको क्या करना होगा, बिल्कुल सेम तरह से हमें यहाँ पर करीबन एक इंच का गैप छोड़ते हुए इस तरह से इन प्लेट्स को दूसरी साइड में इस तरह से घुमा करके सिलाई लगा देनी है। तो इस तरह से बिना किसी एक्स्ट्रा मटेरियल का यूज़ किए हम बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बना करके तैयार कर लेंगे। और ये डिज़ाइन आप अगर स्लीव्स में बना रहे हैं तो और भी बहुत ही प्यारा लगेगा, ट्राउज़र में भी बहुत सुंदर लगेगा। तो एक बार इसको ट्राई ज़रूर करें और आपके जो भी पसंद करते हैं इस तरह के डिज़ाइंस को उनके पास इनको शेयर ज़रूर करें। देखिए तैयार हो गया ये पोर्शन हमारा, आप देख सकते हैं इस तरह से ये हमारा बनकर के तैयार हो जाएगा। अब नेक्स्ट डिज़ाइन के लिए हम यूज़ करने वाले हैं एक पट्टी का, और इस पट्टी की जो चौड़ाई हमने यहाँ पर रखी है वो रखी है 4 इंच, और इसकी लंबाई जो हमने मोहरी की शुरुआत में लंबाई ली थी उससे करीबन 8 से 10 इंच और एक्स्ट्रा रखी है ताकि हम अच्छे से इसमें फ्रिल बना सकें। इस तरह से प्लेट्स बनानी है। जो प्लेट्स में आप अंदर की तरफ फैब्रिक ले रहे हैं दबाव में, तो उसको आपको लगभग इक्वल सा ही लें। ऐसा ना करें कि कोई प्लेट आप ज़्यादा बड़ा बना रहे हैं, कोई छोटा बना रहे हैं, थोड़ा सा इक्वल रखें। ज़्यादा आपको बिल्कुल एग्जैक्ट मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से आप इस फ्रिल को तैयार कर सकते हैं। अब इस फ्रिल को हमें अपने मेन पोर्शन के साथ बाजू या ट्राउज़र जिसमें भी आप लगा रहे हैं इसके साथ अटैच कर दीजिए। दोस्तों अगर ये डिज़ाइन आप सलवार में बना रहे हैं तो ये हम जो सलवार बना रहे हैं अफ़गानी टाइप सलवार में बनेगा ये डिज़ाइन। तो अफ़गानी टाइप सलवार आपको बनानी सीखनी है तो डिस्क्रिप्शन वीडियो का लिंक दे दिया है। इस तरह की सलवार आप बनाना इजीली वहाँ से सीख सकते हैं। कटिंग स्टिचिंग सब कुछ हमने आसानी से बताया हुआ है। अब डिज़ाइन को इस तरह से फोल्ड कर लीजिए और एक किनारे से होते ही इसमें सिलाई और डालेंगे ताकि ये जो फ्रिल है हमारी वो अच्छे से अटैच हो जाए। ये हमारी उखड़ी हुई नहीं दिखाई देगी, यहाँ पर बिल्कुल ये फिक्स हो जाएगी। तो इस सिलाई को आप ज़रूर लगा लीजिएगा। जो भी साइड में हमारी थोड़ा एक्स्ट्रा लग रहा है तो इसको कट कर लीजिए।
कट करने के बाद आपको यहाँ पर डिज़ाइन बनाना है तो डिज़ाइन बनाने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं कुछ पियर्स का। ये हमने स्मॉल साइज़ के पियर्स लिए हैं, आपके पास अगर नहीं है तो आप इस डिज़ाइन को इतना भी बना सकते हैं। इनको देखिए, इस तरह से इस प्लेट को यहाँ पर उठाना है, फिर अगले वाले को यहाँ पर उठा करके रखना है। इस तरह से हम यहाँ पर पियर्स को अटैच कर देंगे। सुई धागे की मदद से यहाँ से लगाना इसको शुरू करेंगे और एक छोटे वाला पियर्स हम यहाँ पर अटैच कर देते हैं। दो से तीन बार इसमें से हम सुई धागे को पास करेंगे। और दोस्तों, तैयार होने के बाद आप इसको देखेंगे, बहुत ही सुंदर ये पैटर्न बन करके तैयार होगा, बहुत ही यूनिक सा है। और हमने आपको इतनी आसानी से सिखाया है कि अगर आप बिगनर हैं तो भी इसको बहुत अच्छे से बना सकते हैं। इसके अलावा सलवार के, ट्राउज़र के और भी बहुत सारे डिज़ाइन हमने आपके लिए अपलोड किए हुए हैं। नीचे playlist का लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके और भी डिज़ाइंस आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से देखिए हमने इन सभी में इस पियर्स को अटैच करना है। और देखिए यहाँ पर बाकी सभी में इसको अटैच कर लेते हैं और आप देख सकते हैं फाइनली कितना अमेजिंग सा कुछ क्रिएटिव हमने तैयार कर लिया है और बिना कुछ एक्स्ट्रा मेहनत के बहुत ही कम समय में ये बन करके तैयार हो जाता है। तो दोस्तों इस तरह के डिज़ाइंस अगर आपको पसंद आते हैं तो इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और इसको पहना करके भी दिखा देते हैं जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि ये पहनने के बाद किस तरह का लगेगा। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर फिटिंग की जो भी सिलाई है आप लगा लीजिए, जितना भी आपको मोहरी तैयार करनी है उसके अकॉर्डिंग मार्किंग करके आपको फिटिंग लगा लेनी है। और फिटिंग लगाने के बाद आप देख सकते हैं बहुत ही अमेजिंग सा तैयार होगा ये बन करके। स्लीव्स में या फिर ट्राउज़र में बहुत ही प्यारा लगेगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया हो तो please like कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe भी कर लीजिए और मेहनत को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बेहतरीन डिज़ाइन के साथ। Bye bye, take care.